भारत के ग्रैंड मास्टर विदित गुजराती यहाँ पर विश्व FIDE शतरंज ओलंपियाड के आठवें राउंड में चौथे बोर्ड पर वापसी कर रहे हैं। सामने हैं उनके इदानी पौया, और इदानी जो है वो ईरान से खेल रहे हैं, मतलब भारत वर्सेस ईरान का मुकाबला है। भारत ने पिछले मैच में चीन को पराजित किया है ढाई डेढ़ से। भारत अभी सात में से सात मैच जीतकर सबसे आगे चल रहे हैं। यहाँ पर विदित देखिए ऑटोग्राफ देते हुए मैच शुरू होने के पहले भी लोग उन तक पहुँच रहे हैं, और ये भारतीय खिलाड़ियों का नया स्टार्टअप है।
Start your games.
यहाँ पर हाथ मिलते हुए, घड़ी दबती हुई, मुकाबला यहाँ पर शुरुआत होता हुआ देखते हैं कि विदित पहली चाल क्या चलेंगे। विदित हमेशा की तरह फोकस करते हुए एक ध्यान जैसी मुद्रा में आते हुए ग्रिश्चुक आकर के बैठ रहे हैं, जो कि टीम ईरान के कोच हैं यहाँ पर, और भारतीय टीम के कोच यहाँ पर श्रीनाथ भी आकर के देखिए बैठते हुए बोर्ड पर। और यहाँ पर मुकाबला शुरुआत होता हुआ, यहाँ पर विदित ने ई फोर खेल करके खेल की शुरुआत यहाँ पर कर दी है। और देखते हैं ईरानी यहाँ पर क्या जवाब देते हैं। ईरानी ने सी फाइव खेल दिया, मतलब सिसिलियन एक जोरदार मुकाबला होने की उम्मीद है यहाँ पर। विदित इस टूर्नामेंट में अभी तक अपराजय रहे हैं, चार जीत दर्ज कर चुके हैं, दो मुकाबले उनके ड्रॉ रहे हैं। नाइट एफ थ्री खेलते हुए विदित जबरदस्त लय में दिखे हैं विदित पूरे टूर्नामेंट के दौरान। डी सिक्स खेल लिया है यहाँ पर ईरानी ने, ओपन सिसिलियन यहाँ पर होने जा रही है। और देखते हैं विदित की अगली चाल क्या होगी। विदित ने डी फोर कर दिया है यहाँ पर, ओपन करते हुए पोजीशन को, और यहाँ पर pawn into D four, natural move, knight into D four आपको बोर्ड पर दिखेगी। और विदित ने नाइट इंटू डी फोर यहाँ पर मार दिया है। शुरुआत में आप देख सकते हो कि थोड़ा सा समय खिलाड़ी लेते हैं जानते हुए भी ओपनिंग को। नाइट यहाँ पर एफ सिक्स आता हुआ, और ये एक्चुअली में आपकी नर्व्स को काम डाउन करता है। नाइट सी थ्री यहाँ पर विदित ने खेल दिया है। अब देखते हैं ईरानी क्या करेंगे, क्या ए सिक्स आ रहा है, नजडॉफ होता हुआ यहाँ पे सिसिलियन का। और विदित देखते हैं कि जो इस समय कई आक्रामक मुकाबले खेल चुके हैं, क्या रुख अख्तियार करते हैं। यहाँ पर बिशप सी फोर आता हुआ, डेवलपिंग मूव, राजा की तरफ देखता हुआ ऊंट, नॉर्मल सिचुएशन, ई सिक्स के एसेंजन सेटअप लेते हुए यहाँ पर। और आप देख सकते हो कि यहाँ पर जब भी आप ये सेटअप लोगे तो स्पेस आपके पास हमेशा कम रहेगा, ये भी आपको याद रखना है। सॉलिड सेटअप जरूर है। बिशप ई थ्री, यहाँ पर वाइट के पास स्पेस भी बढ़िया, डेवलपमेंट भी लगातार जारी। और यहाँ पर ईरानी बी फाइव करते हुए बिशप को चुनौती देते हुए, देखिए आपने ऑलरेडी आप काफ़ी पॉन मूव चल चुके होते हैं तो बहुत सावधान रहता होता होता है यहाँ पर ब्लैक को काले मोहरों से खेलते हुए। बिशप बी थ्री यहाँ पर खेलते हुए विदित। देखते हैं कि ईरानी का अभी तक सिर्फ एक माइनर पीस, ये घोड़ा ही जो है बोर्ड पर आया है, दूसरा मोहरा निकलता हुआ बिशप बी सेवन से। और विदित की चाल यहाँ पर देखते हैं विदित क्या खेलेंगे। विदित ने एफ थ्री कर दिया है पोजीशन में, सॉलिड करते हुए अपने स्ट्रक्चर को। जब भी ये बिशप यहाँ होता है तो ये तीन पॉन अगर इस तरह से मजबूत आ जाएं, छोटे बिशप हम जिनको कहते हैं, तो आप अपोनेंट के सेट जो अटैक है उसको थोड़ा सा कमज़ोर करते हैं, एक्चुअली उतना मजबूत नहीं होने देते। नाइट सी सिक्स, यहाँ पर क्वीन डी टू आते क्वीन ई टू आते हुए तो लॉन्ग कैसल की तैयारी यहाँ पर विदित की तरफ से।
और देखते हैं कि ईरानी यहाँ पर कंटिन्यू कैसे करेंगे। नाइट ए फाइव जाते हुए थोड़ा सा आप देखिए यहाँ पर जब आप डेवलपमेंट को पीछे छोड़ रहे हैं और एक ही मोहरा आपका बार बार चल रहा है, डेफिनेटली आप बिशप शायद ले सकते हैं, लेकिन ये क्या बहुत अच्छी बात है। लॉन्ग कैसल कर लिया विदित ने, बोला कि ठीक है आप मार लीजिए मेरा ऊँट, लेकिन ये आप बहुत ज़्यादा बार अपने मोहरे को चल रहे हैं ओपनिंग में और ये कहीं ना कहीं मुझे एडवांटेज दे रहा है। नाइट इंटू बी थ्री यहाँ पर, और देखते हैं कि विदित ए से मारते हैं, सी से, सी से मारना ही बेहतर होता है ताकि किंग के पास आपका स्ट्रक्चर जो है मजबूत रहे। यहाँ पर yes C into B three, समय आने पर जो है वो किंग बी वन पर भी जो है वो चला जाएगा और ख़ुद को सेफ महसूस कर भी लगेगा और सेफ रहेगा भी। यहाँ पर बिशप ई सेवन आता हुआ, अब फाइनली जो है उन्होंने किंग साइड को डेवलप करने की कोशिश की है। यहाँ पर एक चीज़ क्लियर है कि ब्लैक यहाँ पर शॉर्ट कैसल करेगा और वाइट यहाँ पर अटैक करेगा, इसमें कोई दो राय नहीं है। विदित ने यहाँ पर किंग बी वन कर दिया है, सेफ साइड अपने राजा को सुरक्षित कर लेना हमेशा अच्छा है लॉन्ग कैसल करने के बाद सिसिलियन में। ईरानी यहाँ पर कैसल करते हुए, और अब ये आमंत्रण है कि आप आक्रमण कीजिए, और आक्रमण को क्या विदित यहाँ पर स्वीकार करेंगे। प्रैक्टिकली भले ही इंजन बोले पोजीशन इक्वल है, लेकिन जी फोर जब आपके राजा पर हमला होता है तो दबाव तो बनता है आपके ऊपर। देखते हैं कि ईरानी यहाँ पर कंटिन्यू कैसे करने वाले हैं। अगली चाल उनकी बहुत महत्वपूर्ण रहने वाली है और देखते हैं कि वो क्या यहाँ पर अगली चाल लेकर के आते हैं। उन्होंने बी फोर किया है और विदित के घोड़े पर हमला किया। यहाँ पर एक इंटरेस्टिंग वेरिएशन जरूर आ रहा है। जैसे ही विदित यहाँ पर नाइट ए फोर चल दिया विदित ने, क्या नाइट ई फोर ये पॉसिबल है क्या? Knight E four, pawn E four, bishop E four, ये वेरिएशन, लेकिन नहीं नहीं नहीं, उन्होंने यहाँ पर नाइट डी सेवन खेल दिया है। ओके, ये मौका था अग्रेसिव खेलने का। अब आपने विदित को फ्री हैंड दे दिया है, विदित ने एच फोर खेल दिया है, और अगर आपने विदित के ऊपर आक्रमण नहीं किया तो अब ये पोजीशन वाइट के लिए बेटर होती जाएगी। क्वीन ए फाइव आया है, मुझे नहीं लगता कि बहुत कुछ वहाँ पे किया जा सकता है। ये घोड़ा भले किनारे बैठा है लेकिन इंपॉर्टेंट स्क्वायर कंट्रोल कर रहा है, ये नाइट भी इंपॉर्टेंट स्क्वायर कंट्रोल कर रहा है। यहाँ पर विदित बिशप जी फाइव खेलते हुए वो यहाँ पर बिशप को एक्सचेंज करना चाहते हैं। इवन वो पॉन दे रहे हैं कि आप मारिए बिशप से, क्वीन पॉन से मार के आप क्वीन से मार लीजिए, लेकिन यहाँ पर भी रुक ई एट खेला है। तो हम कह सकते हैं कि ईरानी यहाँ पर आक्रामक नहीं खेल रहे हैं। Bishop into E seven, rook E seven only move है यहाँ पर, जो कि नेचुरली जो है वो बोर्ड पर आएगा, लेकिन उसके बाद वाइट के आक्रमण में धार जो है वो बढ़ती जा रही है यहाँ पर, क्योंकि आपके मोहरे जो है व्यवस्थित नहीं है। आप देखिए कि चारों के चारों जो ब्लैक के मोहरे हैं उनके बीच में तालमेल जो है पांचों सॉरी उनमें कमी है। विदित एच फाइव करते हुए आइडिया एच सिक्स, इसको स्टॉप करने के लिए एच सिक्स खेलना होगा यहाँ पर ईरानी को, बहुत ज़रूरी है, क्योंकि अगर एक बार ये पॉन एच सिक्स आ गया, डार्क स्क्वायर कमज़ोर हो गया। नहीं, उन्होंने रुक सी एट खेला है।
रुक सी एट खेला है, मतलब एच सिक्स को आमंत्रण दे दिया है यहाँ पर, और ये विदित के लिए एक अच्छी खबर आती हुई, विदित के लिए यहाँ पर एक अच्छी खबर आती हुई, पॉन एच सिक्स पर आता हुआ, और यहाँ पर जी सिक्स करना मजबूरी है आपकी, क्योंकि अगर नहीं किया तो फिर स्थिति और ख़राब हो सकती है। जी सिक्स, और आप देखिए यहाँ पर डार्क स्क्वायर सारे के सारे बहुत ज़्यादा वीक हो चुके हैं। ये पॉन कमाल की पोजीशन पर बैठा हुआ है। यहाँ पर क्वीन डी टू आते हुए विदित, वही डार्क कलर पर जो कि कमज़ोर हुए हैं उस पर नज़र रखते हुए, और ईरानी ने यहाँ पर नाइट एफ सिक्स खेला है, लेकिन क्या ये कारगर साबित होगा? अभी एक बार फिर से वही थ्रेट है, नाइट ई फोर वाला आप देख सकते हो, और यहाँ पर बिशप से चेक और रुक को मारने की कहानी। बट मुझे लगता है कि विदित शायद इस बार ये मौका नहीं देंगे ईरानी को, क्योंकि विदित का पोजीशन अब ऑलरेडी बहुत अच्छा हो चुका है, ऑलरेडी उनके पास काफ़ी बढ़त पोजीशन पर नज़र आ रही है। और ब्लैक के पास प्रॉब्लम यह है कि प्ले कहाँ से करेंगे आप इस पोजीशन में। विदित ने रुक को ई वन पर हटा लिया है और उनका जो थ्रेट था उसको हमेशा के लिए अब खत्म कर दिया है। और यहाँ पे दिक्कत यह है कि ब्लैक कंटिन्यू कैसे करेगा, क्वीन काफ़ी फंसा हुआ दिख रहा है। ओह, रुक सी सेवन, रुक सी सेवन यहाँ पर आता हुआ दोस्तों, और आप देखिए क्वीन के पास थोड़ी सी हिलने की जगह नहीं है ज़्यादा, वापस जाने का रास्ता बंद हुआ है। विदित ने तुरंत ए थ्री खेला है। अभी पॉन इंटू अगर यहाँ पर बी फोर आया, इवन नाइट कभी जरूरत पड़ने पर आया तो ये पॉन मर सकता है, और सिर्फ एक रास्ता दिखता है भागने का, उस पर भी एफ फोर आएगा। ओके, इन्होंने नाइट पीछे हटे हैं और शायद थोड़ी सी जगह बनाने की कोशिश है। क्वीन ई फाइव, और ज़रूरत पड़ने पर क्वीन को इस रास्ते के जरिए अंदर ले जाया जा सके कहीं तो भी, यही एक आइडिया है, यहाँ तक ले जा सकते हैं <laughs> ज़रूरत पड़ने पर। विदित ने खैर यहाँ पर एफ फोर कर दिया है, विदित ने वो घर भी बंद कर दिया है, सारे घर बंद हैं क्वीन के लिए। Next move pawn into B four, queen मर रहा है यहाँ पर, जगह बनाने के लिए एक सेक्रीफाइस देने की कोशिश हुई है यहाँ पर, और ये इंटरेस्टिंग पोजीशन है जगह बनाने, क्योंकि बिशप ई फोर भी आ रहा है अब यहाँ पर, बिशप इंटू ई फोर भी जरूरत पड़ने पर आ सकता है। यहाँ पर मार दिया गया है A into B four, A into B four, यहाँ पर bishop into E four check. अभी देखिए आइडिया ये है कि बिशप ई फोर और जैसे ही विदित रुक इंटू ई फोर यहाँ पर मारते हैं, ये बिल्कुल विनिंग पोजीशन है वाइट का, ये सेक्रीफाइस तो देना मजबूरी है, पीस मिलेगा लेकिन पोजीशन बहुत खराब हो चुकी होगी। रुक ई फोर और अब आ रहा है क्वीन डी फाइव, जो क्वीन के लिए घर बना है, क्वीन डी फाइव। लेकिन यहाँ पर आप देखिए आप रुक वापस ले लेते हैं, अगर रुक ये पीछे ले लेते हैं और आपको ये पॉन से मारना पड़ेगा, और उसके बाद एक्सचेंज के बाद भी पोजीशन बहुत अच्छी है। क्वीन डी थ्री खेला है विदित ने, बहुत सारे ऑप्शन थे, रुक पीछे लेना, क्वीन ई वन चलना, लेकिन उन्होंने क्वीन डी थ्री यहाँ पर चुना है विदित ने। और देखते हैं कि ईरानी यहाँ पर क्या खेलते हैं, ईरानी की अगली चाल क्या आती है। ईरानी ने नाइट एफ सिक्स खेला है, रुक पीछे लेंगे विदित यहाँ पर, और जो एक्सचेंज के बाद भी पोजीशन आ रही है वो बहुत ख़राब है ब्लैक के लिए। रुक गया है वापस ई वन पर, और ईरान के लिए चिंता की खबर, क्योंकि पहले बोर्ड पर भी ईरान हार रहा है, दूसरे बोर्ड पर ड्रॉ हो रहा है, तीसरे बोर्ड पर भी ईरान हार रहा है। तो यहाँ पर बाकी सारे मुकाबले खत्म हो चुके हैं अभी अभी भारत के। यहाँ पर आप देखिए इन्होंने pawn into queen into E four आ चुका है, queen into D four, queen into D four. यहाँ पर अगर विदित ये मैच जीतते हैं तो ईरान साढ़े तीन आधे से मुकाबला हार जाएगा। Pawn into D four, pawn into D four, यहाँ पर विदित जी फाइव करते हुए यहाँ पर, और आप देखिए राजा कितनी बुरी तरह फंसा हुआ और ये सारे पॉन मर रहे हैं। और यहाँ पर नाइट एच फाइव, और यहाँ पर आप देखिए विदित की कुतुब मीनार यहाँ पे खड़ी हुई है। तीन पॉन भी बहुत डेंजरस है, भले अलग अलग हैं लेकिन ये भी खतरनाक है। यहाँ पर विदित डी फोर मारते हुए और डी सिक्स मर रहा है, ए सिक्स मर रहा है, राजा की स्थिति खराब है। बैक रैंक आपके लिए हमेशा के लिए एक प्रॉब्लम रहेगा। इन्होंने रुक एफ एट खेला है यहाँ पर, शायद एफ सिक्स से ब्रेक देना चाहते हैं। और देखते हैं विदित क्या खेलते हैं इस पोजीशन पे। विदित की चाल यहाँ पर, विदित ने रुक इन टू ये भी मार लिया डी सिक्स। और आप देखिए कि ये पोजीशन खराब पे खराब होता जा रहा है। दो पॉइंट डाउन है यहाँ पर इदानी, लेकिन बाद में और पॉइंट मर रहे हैं। ये एफ फोर जाएगा, लेकिन यहाँ पर ए सिक्स भी मरने वाला है थोड़ी देर में, वो भी नहीं बचने वाला है। यहाँ पर नाइट नाइट को शायद ले जाना चाहते हैं। नाइट सी फाइव आते हुए विदित रुक का रास्ता बंद करते हुए, और इन फ्यूचर आप देख सकते हो ये नाइट इधर से इधर और इधर से इधर अगर आया तो और तबाही मचाएगा। खैर उन्होंने नाइट ई सिक्स ऑफर किया एक्सचेंज, और मुझे लगता है विदित शायद एक्सेप्ट कर लेंगे। Yes, knight into E six, knight into E six. और आप देखिए पोजीशन में आ, शायद तीन पॉन अप रहने वाले हैं विदित। इन्होंने मार दिया E six, F into E six. अभी देखते हैं कि विदित यहाँ पर कौन सा पॉन मारते हैं, ई सिक्स वाला मारते हैं। थोड़ा बैक रैंक के लिए सावधान रहना होगा। रुक ए सिक्स, और ज़्यादा कुछ बचा नहीं है पोजीशन में। इदानी आखिरी ट्राई करते हुए ई फाइव, वो बोल रहे हैं कि आप ये मार लीजिए ताकि मेरा रुक जो है नीचे आ जाए और फिर दूसरा रुक भी नीचे आ जाए, तो ताकि मेरा कुछ तो जुगाड़ लगे और आपको ड्रॉ करना पड़े। लेकिन मुझे नहीं लगता कि विदित ये मौका देंगे। विदित ने यहाँ पर जो है, यहाँ पर उन्होंने बी फाइव बढ़ा, इनको रुक सी फाइव शायद खेलना पड़े अब, क्योंकि अब तो मेट भी नहीं होगी, किंग जो है वो भाग जाएगा A two A three king B four, मतलब वो जो परपेक्चुअल का चांस बनना था वो भी ख़त्म हो गया। रुक सी फाइव, और देखते हैं कि विदित की यहाँ पर अगली चाल क्या आती है। शायद पॉन को बढ़ देंगे, बी सिक्स आगे बढ़ते हुए। ये बिल्कुल अब हारी हुई सिचुएशन हो चुकी है, ये बिल्कुल हारी हुई बाजी है, इस पर बचना बहुत मुश्किल है क्योंकि पॉन जैसे ही अभी, और हाँ देखिए रुक बी एट आना पड़ा क्योंकि बी सेवन के बाद रुक एट आ रहा था, और बचना बहुत मुश्किल यहाँ पर, बचना बहुत मुश्किल यहाँ पर। विदित देखते हैं अगली चाल क्या चलते हैं यहाँ पर। और विदित ने रुक ए सेवन खेल दिया, वो बोल रहे हैं कि ठीक है आप रुक बी सिक्स आके पॉन मार लीजिए और वो पीछे से फिर चेकमेट लगा देंगे। और देखते हैं रुक बी सिक्स, रुक देखते हैं क्या चल रहे हैं। इदानी का हाथ जो है वो सी फाइव वाले रुक की तरफ जा रहा है। रुक बी फाइव खेला है उन्होंने यहाँ पर, और रुक जी सेवन थ्रेट यहाँ पर आप देखिए रुक जी सेवन आ रहा है, रुक जी सेवन चेक आता हुआ। राजा यहाँ पर कहाँ जाएगा, एफ एट जाएगा तो रुक एफ वन चेक है, दूसरा रुक भी सेवन्थ रैंक पर पहुँच जाएगा। देखते हैं क्या चाल चलते हैं। किंग एच एट खेला है उन्होंने, बट I think ये पोजीशन ऑलरेडी काफ़ी ख़राब हो चुकी है। और uh, देखते हैं कि विदित की अगली चाल क्या आती है यहाँ पर।
क्या विदित रुक डी वन खेलेंगे? नहीं, उन्होंने रुक सी वन खेला है। रुक सी वन, रुक सी सेवन जा रहे हैं यहाँ पर, रुक सी सेवन जा रहे हैं यहाँ पर। और देखते हैं कि इदानी क्या जवाब देंगे। यहाँ पर इदानी के पास टाइम भी कम बचा हुआ है, हालांकि चालीस चालें हो गई तो तीस मिनट जो है वो जुड़ने वाले हैं पोजीशन पे, लेकिन कुछ बचा नहीं है इस पोजीशन में। विदित किसी भी मोमेंट में जीत जाएंगे। भारत ऑलरेडी जीत चुका है यहाँ पर, ढाई डेढ़ से ढाई आधे से भारत आगे चल रहा है और यहाँ पर इदानी रिजाइन करते हुए विदित की ये शानदार जीत। और इस जीत के साथ विदित एक बार फिर से विश्व रैंकिंग में टॉप ट्वेंटी के अंदर आते हुए live rating two seven three one पहुंचती हुई। और ये भारत के लिए एक और अच्छा संकेत कि भारत बोर्ड सिर्फ वन पे नहीं, टू पे नहीं, तीन पे नहीं, चार पे नहीं, सब पे बेहतरीन खेल खेल रहा है। और ये भारतीय टीम स्वर्ण पदक की सबसे मजबूत दावेदार बन नहीं चुकी है, ये नज़र ही आ रही है। और बहुत संभव है कि भारत ये मुकाबला जो है, ये जो ईरान को जो भारत ने साढ़े तीन आधे से आठवें राउंड में हराया, इसकी गूंज हर टीम को सुनाई पड़ने वाली है।